Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मैं लाली वर्मा बहुत बहुत स्वागत करती हूं आप सभी का Magnet Brains के हिंदी मीडियम चैनल पर, और साथ ही साथ ये विश्वास भी करती हूं, आशा भी करती हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, प्रसन्नचित्त होकर अपने अपने कार्यों को कर रहे होंगे और वीडियो भी अब देखेंगे एकदम कंसंट्रेशन के साथ। Magnet Brains, आपको पता है, यह है भारत का नंबर वन एकमात्र प्लेटफॉर्म जो देता है कक्षा छठवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन एजुकेशन एकदम फ्री, और साथ ही साथ सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी आप जैसे होनहार स्टूडेंट्स के लिए प्रोवाइड किए जाते हैं फ्री, जैसे NTSC, olympiad, IIT, JEE, NEET, UPSC, सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस। ठीक है, तो यही हमारा एकमात्र उद्देश्य है कि हम आपको बेस्ट एजुकेशन प्रोवाइड कर सकें, ताकि आप आसानी से अपने अपने मार्ग पर चलकर अपने लक्ष्य की प्राप्ति कर सकें। क्योंकि हमारा लक्ष्य क्या है? हमारा लक्ष्य है आप सभी को अपने अपने लक्ष्यों तक पहुंचाना। यही हमारा उद्देश्य है और इसी के लिए हम भरोसे के साथ आपके साथ जुड़े रहेंगे। और किसी भी तरह का संदेह या किसी भी तरह का डाउट या भ्रम अपने मस्तिष्क में मत पालिएगा। हम किसी भी तरह के पेड सब्सक्रिप्शन की बात कभी नहीं करने वाले हैं, हमेशा प्रोवाइड करेंगे ऑनलाइन फ्री एजुकेशन। चलते हैं इस वीडियो की तरफ कि class 10 course B में अब हम कौन सा टॉपिक करने वाले हैं। जी हाँ, सूचना लेखन। सूचना लेखन, यूं तो आप परिचित होंगे कि सूचना का अर्थ क्या है। सूचना किसी जानकारी, इंफॉर्मेशन, या यदि हम अंग्रेजी सब्जेक्ट की बात करें, नोटिस राइटिंग आप लिखते हैं, तो जो नोटिस राइटिंग होती है वही हिंदी में सूचना लेखन के नाम से जानी जाती है, जो कि परीक्षाओं में ढाई अंक की या पांच अंक की पूछी जाती है। ठीक है, ये इस तरह से लिखी जाती है। आखिर सूचना लेखन क्या है, किस तरह से, किस प्रकार से, कौन-कौन से बिंदुओं को शामिल करना चाहिए, क्या इसको एक किसी फॉर्मेट में लिखना चाहिए और क्या हम पैराग्राफ की तरह लिख सकते हैं, यही सब इस वीडियो में आप देखेंगे। तो बने रहिएगा मेरे साथ शुरू से लेकर अंत तक, ताकि आप भली भांति सूचना लेखन से परिचित हो सकें और ये जान सकें कि आखिर हम किस तरह से बहुत अच्छे से एकदम सही सूचना लिखें ताकि हमें पूर्णांक प्राप्त हो सके, जितने अंक का भी प्रश्न आएगा। आइए मेरे साथ एक बार पुनः मैं आप सभी का स्वागत करती हूं सूचना लेखन भाग एक में, जिसमें हम देखेंगे उसकी परिभाषा और आवश्यक बिंदु। देखिए, प्रश्न हमारे मस्तिष्क में सबसे पहले यही आता है कि सूचना लेखन क्या है या सूचना लेखन किसे कहते हैं, क्या है सूचना लेखन। आइए, सरल शब्दों में सूचना का अर्थ है विशेष जानकारी देना। ऐसा नहीं है कि ऐसे ही सामान्य जानकारी, सूचना लेखन अर्थात विशेष जानकारी जो जिसके पास भी वो सूचना जाएगी और उसी व्यक्ति के पास या उसी पर्सन के पास वो सूचना जाएगी जिसके लिए वो महत्वपूर्ण है, अर्थात सूचना का अर्थ है विशेष जानकारी देना, ठीक है। सूचना जो आपको किसी कार्य या आपसे संबंधित दस्तावेज, डॉक्यूमेंट्स, दस्तावेज मीन्स डॉक्यूमेंट्स, ठीक है, से संबंधित औपचारिक जानकारी देती है, फॉर्मल जानकारी देती है, सूचना कहलाती है। ये कई रूपों में हो सकते हैं, जैसे सूचना कई प्रकार से दी जा सकती है, जैसे पत्र है, मेल है, समाचार है, विज्ञप्ति है, एसएमएस है, है ना, सूचना आदि। तो ये फॉर्मल तरीके से औपचारिक रूप से दी जाती है और उसी को सूचना कहते हैं। अंग्रेजी में इसे नोटिस राइटिंग भी कहते हैं। देखिए और जानते हैं इसके बारे में। अन्य शब्दों में कहें तो सूचना शब्द का अर्थ है किसी को महत्वपूर्ण बात बताना, कहना, खबर बताना, किसी को या कुछ ऐसी बात जो आपको बताई गई हो आदि, सभी को सूचना कहते हैं। सूचना ऐसा नहीं कि सुनो सुनो सुनो, वो अनाउंसमेंट होगा, ऐलान होगा। सूचना हमेशा राइटिंग में दी जाती है और उसका एक फॉर्मेट होगा, अभी हम आगे देखेंगे, तो बने रहिएगा मेरे साथ। अंग्रेजी में सूचना शब्द नोटिस, इंफॉर्मेशन या इंफोरम शब्द से बना है। ये दोनों शब्द वस्तु के आकार और रूप देने की मंशा व्यक्त करते हैं। मंशा पता है ना, जो मन की इच्छा है। सूचना लेखन का ज्यादातर उपयोग भविष्य की अधिकांश घटनाओं, जैसे क्या होने वाला है, उसके बारे में ही संबंधित होती है सूचना। ऐसा नहीं कि जो हो चुका है उसकी सूचना अब दे रहे हैं। भविष्य में आने वाली कोई भी विशेष जानकारी के बारे में किसको बताना, जिसके लिए ये आवश्यक है, तो भविष्य हेतु ये महत्वपूर्ण होती है। इसलिए यहां पर लिखा है कि सूचना लेखन का ज्यादातर उपयोग, ज्यादातर, अधिकतर, ठीक है, भविष्य की अधिकांश घटनाओं सरकारी विभागों द्वारा सार्वजनिक रूप से दी गई विशेष जानकारी या कुछ वस्तुओं के गुम होने आदि की भी जानकारी दी जाती है। तो अधिकतर ये भविष्य काल पर निर्भर होती हैं और कभी-कभी ये पास्ट टेंस या भूतकाल में भी होती हैं। जैसे कि मान लीजिए किसी का कोई आवश्यक सामान गुम हो गया है तो उसकी सूचना लगाएंगे कि ये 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 गुम हो गया है, यदि किसी को प्राप्त हो तो यहाँ यहाँ पर आकर इस पते पर या इनसे संपर्क करें। ये भूतकाल में भी है, ठीक है, लेकिन अधिकतर भविष्यकाल पर निर्भर होती हैं। अब सूचना लेखन सिर्फ ऐसा नहीं है कि बहुत अच्छी अच्छी बातें ही हों उसमें, सुखद और दुख, अच्छी और बुरी सभी सूचनाओं को सूचना कह सकते हैं, जो कि फॉर्मेलिटीज या जो ऑफिशियल होती हैं उनको। सूचना मुख्यतः दो प्रकार की होती हैं, जो अच्छी सूचना या शोक या दुखद सूचना। जैसे अस्सी अच्छी सूचना के अंतर्गत कौन सी सूचनाएं आएंगी? अच्छी सूचना वैसी सूचना होती है जो अच्छी घटनाओं पर आधारित हो। अच्छा सुनते ही, अच्छा अच्छा शब्द भी एक बड़ा अजीब है, कैसा है? जैसे कभी हम कुछ अच्छी बात सुनते हैं, हम कहेंगे अच्छा, और यदि कुछ बुरा सुन ले अच्छा, अब वो अच्छा है या बुरा, लेकिन वहां भी अच्छा शब्द का प्रयोग किया जाता है। आपने कभी नोटिस किया? तो नोटिस कीजिए ना सूचना लेखन में, ठीक है, क्योंकि अंग्रेजी में इसको नोटिस राइटिंग कहते हैं। भविष्य में होने वाली अच्छी घटना, जैसे कि भारत में किसी नई चीज की खोज हुआ, इन्वेंशन हुआ, डिस्कवरी हुई, नई प्रतिभा की खोज, है ना, इस तरह से हो सकती है। या फिर कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के क्षेत्र में विकसित और कंप्यूटर सेवा उद्योग में नई खोजें। मतलब अच्छी अच्छी सूचनाओं की बात कर रहे हैं अभी हम कि अच्छी सूचना कौन-कौन सी हो सकती हैं, किस तरह की हो सकती हैं। नई तकनीकी, इलेक्ट्रॉनिक खोज, किसी विद्यालय में छात्रों के लिए उपलब्ध शिक्षा, प्रौद्योगिकी से संबंधित अच्छी जानकारी या स्कूल में प्रतियोगी परीक्षाओं के बारे में जानकारी, अच्छी सूचना, प्राकृतिक संबंधी जानकारी जैसे कि पक्षियों के आने से जल्द ही बारिश होने की उम्मीद होती है, है ना। मानसून के आगमन की सूचना जो कि किसानों के लिए अच्छी सूचना है। और मानसून मानसून में आए तभी अच्छा लगता है मौसम में, है ना। ऐसा नहीं कि का बरसा जब कृषि सुखाने, जब कृषि का मतलब फसल पूरी सूख गई, किसान बेचारे थक गए, परमात्मा से प्रार्थना करते करते वर्षा नहीं हुई, और जब फसल सूख गई और सब कुछ नष्ट हो गया तब झमाझम बारिश हुई। तो कहते हैं ना, इसलिए तो वो कहावत है कि का वर्षा जब कृषि सुखाने, तो जो कार्य जब होना चाहिए तब हो जाता है, वो अच्छा कहलाता है। नहीं तो ऐसा नहीं कह सकते कि वर्षा होना मतलब अच्छी बात है। कभी-कभी बेमौसम बरसात हो जाती है जो खतरनाक होती है, है ना। कभी-कभी ऐसी बारिश हो जाती है कि आ, किसानों की पकी हुई फसल खेत में लहला रही है, एकदम कटने के लिए तैयार है, बारिश का कोई मौसम नहीं है, परंतु फिर बारिश हो गई और वो सारी फसल नष्ट हो जाती है। तो ये बहुत सारी बातें हैं, ऐसा नहीं कह सकते कि बारिश होना मतलब सिर्फ और सिर्फ अच्छी सूचना के अंतर्गत ही आएगा। तो यहाँ पर इसलिए उन्होंने स्पेशली बताया है कि मानसून के आगमन की सूचना जो कि किसानों के लिए अच्छी सूचना है, उसी प्रकार की सूचना है जिसे हम अच्छी सूचनाओं की सूची में रखते हैं। कोरोना संक्रमित लोगों में कभी हम सभी के लिए एक अच्छी सूचना है कि कितने कमी हुई है, कितना हम अब मरीजों की संख्या में कमी हुई, तो वो हमारे लिए अच्छी सूचना है। जबकि कोरोना संक्रमित एक बीमारी, कुछ कोई भी बीमारी हो, किसी भी बीमारी का नाम जब आता है तो हमें लगता है नहीं वो बुरी है, लेकिन कहीं ऐसा मिले कि हम इस बीमारी से अब हमें निजात मिली है, राहत मिली है, तो वो अच्छी सूचना में बदल जाती है। जबकि वो है भयंकर सी बात, लेकिन फिर भी उसका जो फॉर्मेट है या फिर उसका जो उद्देश्य है, मंशा है, वो अच्छी है, इसलिए वो अच्छी के अंतर्गत आ जाती है। नेक्स्ट है शोक या दुखद सूचना। शोक मतलब भी दुख होता है। जैसे शोक या दुखद सूचना वैसी सूचना होती है जो कि शोक दुखद घटनाओं पर आधारित हो। किसी व्यक्ति की मृत्यु पर, किसी व्यक्ति को मृत्यु की जानकारी देना एक दुखद सूचना है। लिखा रहता है ना, अत्यंत शोक के साथ ये सूचित किया जाता है कि एक्स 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 किसी के एक्स वाई जेड की माता जी का स्वर्गवास दिनांक इतने इतने को हो गया है, आप सभी आमंत्रित हैं, शोकाकुल परिवार, इस तरह से। तो ये शोक सूचना के अंतर्गत आएगी, दुखद सूचना के अंतर्गत। जब किसी की मृत्यु होती है, हम किसी को श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए शोक दुखद संदेश का उपयोग करते हैं, है ना। है वो भी सूचना ही, लेकिन वो शोक सूचना के अंतर्गत आएगा। प्राकृतिक संबंधी जानकारी जैसे तूफान का आना, बाढ़ का आना, भूकंप का आना, ये जानकारी, सारी जानकारी एक दुखद सूचना के रूप में रखी जाती है। ऐसा नहीं कहेंगे कि हर्ष के साथ सूचित किया जाता है कि वहां भूकंप आ गया, खुशी हुई, ऐसा नहीं। अर्थात कि ये जो है वो जहां पर किसी की मृत्यु हो जाए या जन धन की हानि हो, प्राकृतिक आपदाएं जो नेचुरल डिजास्टर्स रहते हैं उनको शोक सूचना के अंतर्गत रखा जाता है। ठीक है, ये होती है। सूचना लेखन के समय हमें निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। यस, यहाँ ध्यान दीजिए ताकि जो ध्यान देने योग्य बातें हैं वो स्किप ना हो जाएं। ठीक है, सूचना हमेशा सरल और स्पष्ट भाषा में होनी चाहिए। क्यों? ताकि वो सबको समझ में आ पाए कि हम क्या कहना चाहते हैं या हम क्या बताना चाहते हैं, ताकि सूचना को आसानी से समझा सके। वहां ऐसा नहीं कि बड़े बड़े क्लिष्ट शब्दों का प्रयोग हो कि हम अच्छे शब्दों का प्रयोग करेंगे, भाषा में जो उच्च कोटि पर है उसका हम प्रयोग करेंगे, नहीं। सूचना लेखन में हमेशा सरल शब्दों का ही प्रयोग करना चाहिए ताकि सभी को वे आसानी से समझ में आ सके। सूचना को कम शब्दों में ही पूर्ण करना चाहिए। ऐसा नहीं कि संपूर्ण डिटेल लिखे जा रहे हैं, विस्तार से लिखे जा रहे हैं। अरे भाई, हम निबंध नहीं लिख रहे हैं, हम सूचना दे रहे हैं और सूचना जितनी सटीक हो, जितनी कम हो, उतना ही अधिक प्रभावी होती है और उतनी ही अधिक वो अंडरस्टैंडिंग होती है, मतलब समझने योग्य रहती है। सूचनाएं हमेशा औपचारिक होती हैं। औपचारिक मतलब जिनमें औपचारिकताएं निभाई जाती हैं, ठीक है, फॉर्मेलिटीज निभाई जाती हैं, तो यहाँ पर ये आपको ध्यान रखना है। सूचना में समय और तारीख का बहुत महत्व होता है। जो भी सूचना दी जाएगी उसमें समय भी लिखा जाएगा, तारीख भी लिखी जाएगी, ताकि कब रिलीज हुई या कब ये सूचना जारी की गई और कब उस व्यक्ति को मिली। जैसे कोई भी सूचना किसी को मिली तो वो ये तारीख और समय देखकर तो ये पता चल ही जाएगा उसको कि अच्छा ये सूचना उस दिनांक की है, लेकिन ओहो मुझे तो अब मिली। तो हम वो रिलेटेड जो पर्सन है उनको कॉल कर सकते हैं, फ़ोन कर सकते हैं या किसी भी तरह से उनसे संबंध स्थापित कर सकते हैं और कह सकते हैं कि दुख के साथ मैं सूचित करता हूं या मैं ये बताना चाहता हूं कि उस समय तक मुझे ये प्राप्त नहीं हुई थी। ये है कि उसमें दिनांक और समय लिखना अनिवार्य है, ये हमें नहीं भूलना है, अर्थात याद रखना है। ठीक है, तो सूचना में समय और तारीख का बहुत महत्व होता है, ध्यान रखना है। सूचनाएं किस विषय पर हैं और यह किस लिए लिखा जा रही है, इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि आखिर ये कौन सा विषय है। विषय के आधार पर ही उनका जो अच्छे से लिखा जाता है, और वो भी एक बॉक्स के अंदर। जिस तरह से हम विज्ञापन लिखते हैं, संदेश लिखते हैं। आपकी class 10th की मैं बात कर रही हूँ कि विज्ञापन लेखन को भी हम अपनी परीक्षा की कॉपी जो रहती है, आंसर शीट रहती है, उसमें एक बॉक्स बनाकर लिखते हैं और संदेश लेखन भी हम एक बॉक्स में ही लिखते हैं। ठीक उसी तरह से सूचना को भी इसी तरह से लिखेंगे। जब हम देखेंगे उदाहरण तो और आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। सूचना लिखते समय हमें स्थान और पता का सही रूप से वर्णन करना चाहिए ताकि सूचना प्राप्त करने वाले व्यक्ति को सूचना के बारे में स्पष्ट रूप से जानकारी प्राप्त हो सके। जो भी सूचना लिखी जा रही है उसमें अवश्य लिखना चाहिए। ऐसा भी हो सकता है कि प्राचार्य द्वारा स्कूल में सभी स्टूडेंट्स के लिए कोई सूचना जारी की गई है, या फिर जो हेड बॉय हेड गर्ल रहते हैं, प्रतिनिधि, कक्षा प्रतिनिधि, स्कूल प्रतिनिधि, है ना, उनके द्वारा कोई सूचना दी जानी है सभी स्टूडेंट्स को, विद्यार्थियों को, तो वो यहाँ पर लिखेंगे कि ये इतने दिनांक को ये ये प्रतियोगिताएं होने वाली हैं और आप सभी वहाँ पर अपना नाम दर्ज करवा सकते हैं। कक्षा प्रतिनिधि ये अपना नाम लिखना है। जो भी जिसकी भी तरफ से सूचना जा रही है वे अपना नाम और पता अवश्य लिखें, ठीक है। सूचनाएं किसके द्वारा लिखी जा रही हैं इस बात की भी सूचना लिखते समय ध्यान रखना है, अर्थात कौन सूचना लिख रहा है वो भी आ, लास्ट में आएगा लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। सूचना लिखने का बाह्य रूप या प्रारूप, जो भी फॉर्मेट, वो किस तरह का होना चाहिए ध्यान दीजिए ताकि आप अच्छे से सुन सकें, क्योंकि जितने अच्छे से आप सुनेंगे उतने अच्छे से आपको समझ में आएगा। सूचना लिखते समय सबसे पहले सूचना को सबसे ऊपर लिखना आवश्यक है। देखिए यहाँ पर एक बार और मैं थोड़ा सा आपको बता देती हूँ, वैसे सब कुछ आपको समझ आ रहा है, इसके बाद भी मान लीजिए ये आपकी जो परीक्षा है उसका पेज है कॉपी का, ठीक है। तो इसमें हम बनाएंगे एक बॉक्स, बॉक्स के अंदर सबसे पहले हमें लिखना है सूचना, ओके, इस तरह से, और जो भी विषय है वो यहाँ लिखना है, फिर तिथि और समय लिखना है और शुरू कर देना है, और उसके बाद अपना नाम और पता लिख देना है, ठीक है। अब देखिए सूचना लिखते समय सबसे पहले सूचना को सबसे ऊपर लिखना आवश्यक है। मान लीजिए उत्तर नंबर, उत्तर सात, ठीक है, तो साथ में यहां पर आप यहां भी सूचना लिख सकते हैं, सूचना लेखन, ताकि जो भी परीक्षक होंगे, जो चेकर होंगे, जो कॉपी चेक करेंगे, उनको ये पता चल जाए कि आपने ये लिखा क्या है, तो सूचना, ठीक है। सूचना को सबसे ऊपर लिखना आवश्यक होता है। सूचना किसके द्वारा लिखी जा रही है, या वह किसी व्यक्ति के द्वारा दी जा रही है, या फिर वह संस्थान के द्वारा दी जा रही है, उसका नाम लिखना अति आवश्यक है। हो सकता है किसी व्यक्ति के द्वारा दी जा रही हो या फिर किसी संस्थान या इंस्टीट्यूशन के द्वारा दी जा रही हो, तो वो मेंशन करना भी बहुत बहुत जरूरी होता है, अर्थात अनिवार्य होता है, कंपलसरी होता है, ठीक है, इतना याद रखिएगा। सूचना में विषय का विशेष महत्व होता है।
किस विषय पर सूचना दी जा रही है वो अति महत्वपूर्ण अर्थात कंपलसरी होता है, क्योंकि विषय के द्वारा ही हम जान पाते हैं यह सूचना किस लिए दी जा रही है और यह सूचना कितनी आवश्यक है। जिस तरह का उसका विषय होगा उससे ही अनुमान लग जाता है कि ये कितनी आवश्यक है और हमें पढ़ना चाहिए या सिर्फ देखकर निकल जाना चाहिए। कभी-कभी हम देखते हैं अच्छा अच्छा ओके, इसमें हमें कोई वो नहीं है, इससे हमारा कोई वास्ता नहीं, हम चले गए। लेकिन जो शीर्षक है, जो विषय है, वो लिख, अरे अरे ये रुको रुको पढ़ लेते हैं, ये तो हमसे संबंधित है। तो उसका जो शीर्षक है, जो विषय है, वो अवश्य आपको लिखना है, ठीक है। सूचना में विषय का विशेष महत्व होता है क्योंकि विषय के द्वारा ही हम जान पाते हैं कि सूचना किस लिए दी जा रही है और यह सूचना कितनी आवश्यक है। इसलिए सूचना में विषय पर लिखना अति आवश्यक है। इस विषय को जितना प्रभावी शब्द में लिखा जाए उतना अच्छा होता है। जो भी विषय दिया जाएगा, प्रश्न में दिया जाएगा, उसको कितने अच्छे से हमें लिखना है वो हमारी रचनात्मकता पर आधारित है, हमारी क्रिएटिविटी पर आधारित है। तो इस तरह से हम सूचना लिख सकते हैं, ये उसका प्रारूप होता है इस तरह से, ठीक है। सूचना में तारीख का होना बहुत जरूरी होता है ताकि हम जान सकें कि सूचना किस तारीख को भेजी गई है और हमें कब मिल रही है। दिनांक, तारीख बहुत ज़रूरी है ताकि ये पता चल सके सामने वाले को कि ये सूचना कब की है। कभी-कभी notice board, notice board school में रहते हैं, आप सबने देखे हैं कि अच्छा तो ये परीक्षाएं आने वाली हैं, तो ये होने वाला है, तो एनुअल फंक्शन होने वाला है, तो ये प्रतियोगिताएं होने वाली हैं, वाद विवाद प्रतियोगिताएं होने वाली हैं। हम एक नज़र तो नोटिस बोर्ड पर डालते हुए चलते ही हैं। जहाँ कहीं हमें लगता है कि हाँ हाँ इनसे हमारा कोई वास्ता है या ये हमसे संबंधित है, तो हम वहाँ रुकते हैं और उन सूचना को देखते हैं और डेट ज़रूर देखना है कि ये कब की है, और ये तो महीने भर पुरानी की, ये तो हो चुका है। कभी-कभी ऐसा होता है कि नोटिस से उसको रिमूव नहीं कर पाते हैं, ठीक है। और या फिर अच्छा अरे अभी की है, देखो देखो देखो, हम अपने फ्रेंड्स को कहते हैं कि देखो यहाँ देखो ये नोटिस लिखा है या फिर ये जानकारी दी गई है, सूचना लिखी हुई है, तो इस पर हमें ये ये करना है, ठीक है। इसलिए सूचना लेखन पर तारीख लिखना बहुत जरूरी है। हमें कब मिल रही है सूचना लिखते समय हमें औपचारिक शब्दों का ही प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि सूचना जितनी अधिक प्रभावी और संक्षिप्त होगी, अर्थात उसको शॉर्ट में लिखना है, हमें संक्षिप्त रूप में लिखना है, विस्तृत रूप में नहीं लिखना है। कोई कहानी नहीं पढ़ी जा रही है, कोई निबंध नहीं पढ़ा जा रहा है, कोई आर्टिकल नहीं पढ़ा जा रहा है, कोई अनुच्छेद नहीं है, तो सूचना अर्थात बिल्कुल गागर में सागर, संक्षिप्त रूप में, स्वीट एंड शॉर्ट, ठीक है। उतनी ही जल्दी हम सूचना के महत्व को जानेंगे। सूचना के अंत में हमें सूचना देने वाले व्यक्ति का नाम या फिर सूचना किसी संस्थान के द्वारा दी जा रही हो तो उस संस्थान का नाम और उसके पद का नाम, ये सारी चीजों को लिखना अनिवार्य होता है, ठीक है। कि किसके द्वारा, जैसे प्रधानाचार्य एक्स वाई जेड स्कूल, इस तरह से, या फिर किसी संस्थान की भारतीय शिक्षा संस्थान, ये ये तो वो हमें लिखनी होगी, सचिव, ये वो, तो जिसके द्वारा वो सूचना लिखी जा रही है उसको एंड में वहां लिखना होगा, मेंशन करना होगा कि ये सूचना इसके द्वारा लिखी गई है, ठीक है।
आशा करती हूँ सूचना लेखन क्या है, सूचना लेखन के आवश्यक पहलू कौन-कौन से हैं, सूचना लेखन में हमें कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए और सूचना लेखन की भाषा कैसी होनी चाहिए, सूचना लेखन में कितनी शब्द सीमा होनी चाहिए, उन सभी बातों से आप भली भांति परिचित हो गए हैं। शब्द सीमा की मैं बात बता दूं तो 25 से 30 शब्द होते हैं, अर्थात अधिक शब्द हमने लिखने हैं 25 से और मैक्सिमम 40, तो 40 आराम से तीन लाइंस में आ जाते हैं। तीन चार लाइंस में हमें शुरू करके अंत कर देना चाहिए, क्योंकि जितनी अच्छी होगी, संक्षिप्त रूप में होगा, उतने आसानी से कोई भी पढ़ेगा। बड़ा सा कोई लिखा रहेगा तो कोई नहीं पढ़ेगा। तो सूचना का अर्थ ही है कम शब्दों में एकदम सटीक जानकारी देना। आशा करती हूं आपने सब कुछ सुन लिया है, समझ लिया है। और अब ध्यान दीजिएगा कि जो नेक्स्ट Video आएगा सूचना लेखन भाग दो, उसमें हम देखेंगे उदाहरण कि किस तरह से सूचना लिखी जाती है, कहाँ डेट लिखना चाहिए, कहाँ दिनांक या तिथि या समय लिखना चाहिए, फिर कहाँ जो जिसके द्वारा सूचना लिखी जा रही है वो लिखना चाहिए, वो सब हम भाग दो में देखेंगे। ठीक है, आशा करती हूँ बहुत अच्छे से आपने सुना है। इसी प्रकार से बने रहिए हमारे साथ, क्योंकि इसी तरह की जानकारी लेटेस्ट और बेस्ट वीडियोस आपको मिलते रहेंगे magnet brains फ्री एजुकेशन पर। साथ ही साथ आपको सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी मिलते हैं फ्री। किसी भी तरह के पेड सब्सक्रिप्शन की हम बात नहीं करेंगे, फ्री एजुकेशन है, फ्री एजुकेशन रहेगा। अब बात करते हैं हमने विषय की, तो विषय के जो वीडियोस हैं जैसे कक्षा छठवीं से बारहवीं तक, आप उनको इंग्लिश मीडियम में भी देख सकते हैं और हिंदी मीडियम में भी। हिंदी मीडियम की बात करूं जैसे गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, सभी विषय के वीडियोस आप हिंदी मीडियम में भी देख सकते हैं। किस तरह से, मान लीजिए आपको हिंदी class 10 देखना है, हिंदी की ही बात करूंगी मैं, तो यहाँ पर <laughs> आपने क्लिक किया, क्लिक करते ही जब आप जाएंगे उसकी प्लेलिस्ट पर तो वहां पर सब कुछ मेंशन्ड है कि आपको क्या देखना है, पाठ्यक्रम देखना है, क्रम अनुसार सारांश देखना है, एनसीईआरटी समाधान देखना है, बहुविकल्पीय प्रश्न देखना है, वन शॉट रिवीजन देखना है, जो भी आपको देखना है जस्ट आप क्लिक करेंगे, Video आपके सामने आ जाएगा। मान लीजिए आपको देखना है पाठ्यक्रम, पाठ्यक्रम पर क्लिक करते ही पाठ्यक्रम का Video सामने आ जाएगा, जिसमें आपके कोर्स ए और course b class 10th की मैं बात कर रही हूं, जिसमें क्षितिज और कृतिका class 10th course A, स्पर्श और संचयन course b, चारों पुस्तकों की संपूर्ण जानकारी दी गई है, कौन से पाठ में क्या दिया गया है, कौन लेखक हैं, साथ ही साथ जो पूरक पाठ्य पुस्तिकाएं हैं कृतिका और स्पर्श, उनमें कितने चैप्टर्स हैं, उनमें कितनी अच्छी कहानियां हैं, उन कहानी में क्या दिया गया है वो भी इसमें दिया है, है ना। अब आपके मस्तिष्क में प्रश्न आते होंगे कि यही तो बुक्स नाइन्थ में थी, यही 10th में, भाग एक नाइन्थ, भाग दो 10th, लेकिन कहानियों में अंतर है, अंदाज में अनोखा रूप है, लेखक भी परिवर्तित हैं। इसलिए इस पाठ्यक्रम को जब आप देख लेंगे तो आपको 10th के सिलेबस से रिलेटेड संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो जाएगी। और इतना मैं भरोसा जरूर दिलाती हूं आपको कि Video देखने के बाद आपको पाठ्यक्रम से रिलेटेड कोई भी डाउट नहीं रहेगा। इसके बाद भी कोई डाउट हो तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स में आप लिखिएगा, हम उत्तर अवश्य देंगे। Video पसंद भी आएगा तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करना, ताकि आप सबको जो भी वीडियोस रिलीज होंगे उनका नोटिफिकेशन मिल सके और आप तुरंत उनका लाभ उठा सकें। बात करती हूँ कि आपके कॉन्टैक्ट्स बहुत हैं, I know, तो अधिक से अधिक लिंक शेयर करें ताकि आपके सभी फ्रेंड्स और जो भी परिचित हैं वो ऑनलाइन बेस्ट फ्री एजुकेशन का लाभ ले सकें। ठीक है, मिलते हैं सूचना लेखन के भाग दो में, और तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, थैंक यू।